Hello everyone, this is Neel from Stock Satellite. चलिए देख लेते हैं आज मार्केट कैसा गया, कल मार्केट कैसे जा सकता है, उसके पीछे क्या लॉजिक है, कल intraday के लिए कौन कौन सा स्टॉक अच्छा मोमेंटम दे सकता है। चलिए सबसे पहले bank nifty देख लेते हैं। फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम में bank nifty में अराउंड फ्लैट ओपन हुआ, उसके बाद प्राइस थोड़ा बहुत नीचे आया था, forty two thousand one twenty का लो लगाया था। फिर यहाँ से अपर साइड में शार्प रिकवरी देखने के लिए मिला। एंड ऑफ द डे कल के क्लोजिंग से ऑलमोस्ट टू ट्वेंटी पॉइंट्स ऊपर आके मार्केट ने क्लोज किया है forty two thousand four fifty eight के लेवल के आसपास, एक रेंज बना के मार्केट ने क्लोज किया है। येस्टरडे हम लोगों ने डिस्कस किया था, हम लोग तब तक सेलिंग नहीं करेंगे जब तक forty two thousand ninety nine के नीचे कोई भी कैंडल क्लोज नहीं करता। अगर इसके नीचे कोई कैंडल क्लोज करता है तब हम लोग सेलिंग साइड में प्लान करेंगे, वो भी एग्रेसिव नहीं, क्वांटिटी को कंट्रोल में रहेंगे क्योंकि डे का लो यहाँ पे प्रीवियस डे लो इसके नीचे है। तो मार्केट इसके नीचे आए नहीं, वन ट्वेंटी से मार्केट रिवर्ट हो गया। हम लोगों ने बाइंग लेवल बताया था forty two thousand three nine sixty nine के ऊपर निकलेगा तो हम लोग बाई कर सकते हैं। First target forty thousand four sixty nine का रहेगा, उसके ऊपर forty thousand five forty nine का हम लोग का सेकंड टारगेट है। दोनों टारगेट मार्केट ने हिट किया, फिर इसी लेवल से रिजेक्शन लेके प्राइस इसी रेंज पे क्लोज कर दिया। ठीक है, तो हम लोग कल के लिए क्या प्लानिंग रहेगा और कल एक्सपायरी भी है उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए मार्केट कहीं ना कहीं एक 200 पॉइंट के रेंज के अंदर क्लोज किया, अपर साइड में forty thousand five fifty का रेंज है और नीचे forty thousand three fifty का रेंज का एक 200 पॉइंट का रेंज है। अगर इस रेंज के अंदर मार्केट खुलता है that will be a plus point for us, तो रेंज का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पे हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। अभी रेंज थोड़ा सा पॉजिटिव साइड में लग रहा है तो मैं बाइंग साइड में थोड़ा ज़्यादा प्रेफर कर रहा हूँ, सेलिंग साइड में मैं क्वांटिटी को कम रखूंगा। अगर रेंज पे खुलने के बाद रेंज के नीचे ब्रेकडाउन करता है तब मैं सेलिंग साइड में प्लान करूंगा, लेकिन क्वांटिटी को एकदम कम रखूंगा। फर्स्ट टारगेट forty two thousand three fifty nine के नीचे अगर निकलता है, ठीक है, तो हम लोग सेलिंग साइड में प्लान कर सकते हैं। First target forty thousand two eighty nine से लेके टू एट्टी नाइन का रहेगा फर्स्ट टारगेट, छोटा सा टारगेट रहेगा। उसके बाद अगर टू एट्टी नाइन के नीचे या टू एट्टी के नीचे निकलता है then second target forty two thousand one seventy sixty nine का हम लोग का सेकंड टारगेट रहेगा। ठीक है, तो ये दोनों हम लोग का नीचे की साइड में टारगेट रहेगा। उसके बाद डे लो आ जाता है, अगर डे लो के पास आके बाउंस बैक हो सकता है तो यहाँ पे टाइम स्पेंड करके फिर ब्रेकडाउन करता है, तब यहाँ से फिर हम लोगों का मोमेंटम मिल सकता है। ठीक है, अगर हम लोग बाइंग साइड में की बात करें तो forty two thousand five six fifty nine के ऊपर, ठीक है, forty two thousand five fifty nine के ऊपर एक कैंडल क्लोज करता है तब हम लोग यहाँ पे बाई कर सकते हैं। First target forty two thousand six thirty nine से लेकर ट्वेंटी नाइन का फर्स्ट टारगेट रहेगा। उसके ऊपर याद रखिएगा एक सेवेंटी पॉइंट से लेकर सिक्सटी पॉइंट का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है forty thousand six twenty nine thirty nine से लेकर forty two thousand seven hundred का एक सिक्सटी सेवेंटी पॉइंट का यहाँ पे रेजिस्टेंस है। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस प्राइस ले सकता है, तो यहाँ पे आके हम लोग प्रॉफिट बुक करेंगे, फिर देखेंगे यहाँ पे प्राइस कैसे रिएक्ट कर रहा है। अगर यहाँ पे आके प्राइस टाइम स्पेंड करने लगता है, हम लोग ब्रेकआउट में ट्रेड तभी करेंगे। अगर फ्लो में निकल जाता है तब हम लोग ट्रेड नहीं करेंगे। अगर यहाँ पे आके टाइम स्पेंड करता है उसके बाद ये ब्रेकआउट करता है तो अपर साइड में अच्छा मोमेंटम हम लोग को यहाँ पे मिल सकता है। अगर फ्लो में निकल जाता है तो हम लोग वेट करेंगे ऊपर ये सस्टेन कर रहा है कि नहीं। अगर ऊपर निकलता है उसके बाद फिर नीचे आता है, फिर यहाँ पे सस्टेन कर रहा है, एक रेंज बनाता है, फिर हम लोग इस रेंज को ट्रेड करते हैं। अगर फ्लो में निकल जाता है तब हम लोग इसको अवॉइड कर देंगे, क्योंकि फ्लो में निकल जाता है फिर सस्टेन नहीं करेगा, क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है।
फिर यहाँ पे जो लोग बैठे थे वो लोग बाद में प्रॉफिट बुक करेंगे, वो धनाधन नीचे आ सकता है, तो आप ट्रैप हो सकते हो। तो यहाँ पे अगर टाइम स्पेंड करके निकलता है तभी हम लोग यहाँ पे बाई करेंगे। अपर साइड में forty thousand eight hundred nine hundred ये सारा लेवल अपर साइड में दिखा सकता है। अभी अगर मार्केट में बहुत बड़ा गैप अप गैप डाउन हो गया तो हम लोग का सिनेरियो क्या रहेगा, अगर 550 या 560 के ऊपर कहीं पे भी खुलते याद रखिए ऊपर यहाँ पे रेजिस्टेंस है, ठीक है, 700 का रेजिस्टेंस है, सिक्स, सिक्स हंड्रेड का रेजिस्टेंस है, ये सारा रेजिस्टेंस पॉइंट है। तो इस लेवल के आसपास कहीं पे खुलता है, उसके बाद कोई भी रेजिस्टेंस कैंडल मतलब एक शूटिंग स्टार जैसा कैंडल वगैरह मिलता है तो थोड़ा बहुत सेलिंग कर सकता है, एग्रेसिव नहीं। अगर आप सेलिंग नहीं करना चाहते हो तो अवॉइड करो, यहाँ पे प्राइस नीचे आने तो ये सारा रेंज से अगर सपोर्ट लेके फिर ऊपर जाना चाहता है, फिर इसका ब्रेकआउट ब्रेकडाउन पे हम लोग यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं। अगर प्राइस गैप डाउन खुल जाता है तो यहाँ पे नीचे सपोर्ट है, यहाँ पे इसको ब्रेक किया था, ये एक सपोर्ट की तरह काम करेगा, तो ये सारा लेवल सपोर्ट की तरह काम करेगा। प्राइस कहाँ पे ओपन हो रहा है उस हिसाब से हम लोग ट्रेड ले सकते हैं। अगर डायरेक्टली इस लेवल के आसपास खुलता है तो यहाँ पे देखेंगे प्राइस अगर यहाँ पे साइडवेज हो जाता है, रेंज बना रहा है, तो इस रेंज का ब्रेकआउट ब्रेकडाउन पे हम लोग ट्रेड ले सकते हैं। अगर यहाँ से डायरेक्टली एक कैंडल फिर से ऊपर क्लोज कर देता है तब तो ये फिर से रेंज पे आ जाएगा, फिर इस रेंज का अपर साइड में ब्रेकआउट पे हम लोग ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। चलिए अभी निफ्टी देख लेते हैं। फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम में निफ्टी में भी हम लोग को फ्लैट ओपनिंग देखने के लिए मिला। फ्लैट ओपन होने के बाद मार्केट अपर साइड में अच्छा मोमेंटम किया, compare to bank Nifty, Nifty और ज्यादा स्ट्रॉन्ग था। कल से ऑलमोस्ट 112 पॉइंट्स ऊपर जाके मार्केट ने क्लोज दिया अराउंड 18,165 के आसपास। अभी कल के लिए एग्जैक्टली क्या प्लानिंग रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले येस्टरडे हम लोग ने डिस्कस किया था हम लोग सेलिंग तभी करेंगे जब तक प्राइस 18,020 से लेके 18,000 का जो राउंड लेवल है उसके नीचे कैंडल क्लोज नहीं करता। अगर इसके नीचे निकलता है कैंडल क्लोज करता है तभी मैं सेलिंग के लिए प्लान करूंगा, वो भी एग्रेसिव नहीं, बहुत कम क्वांटिटी लेके। अगर इस लो के नीचे निकलता है तब मैं एग्रेसिव सेलिंग करूंगा, ये हम लोगों ने डिस्कस किया था। बाइंग लेवल मैंने बताया था अगर प्राइस फ्लैट खुलने के बाद 18,080 के ऊपर निकलता है हम लोग यहाँ पे बाई कर सकते हैं। फर्स्ट टारगेट 18,120 का रहेगा। इसके बारे में मैंने टेलीग्राम पे भी अपडेट किया था आप सभी को। बहुत बढ़िया तरीके से मार्केट ने हम लोग का यहाँ पे टारगेट हिट किया। उसके बाद मैंने 120 से लेकर 130, 130, 40 के आसपास मैंने एक रेजिस्टेंस बताया था, इसके ऊपर निकालेगा तो हम लोग का नेक्स्ट टारगेट था 18,200 का, लेकिन मार्केट 18,180 का हाई लगाया, 200 आज रीच किया नहीं, ऑलमोस्ट 20-30 पॉइंट मूव किया था यहाँ पे। फिर मार्केट एक रेंज बाउंड हो गया जैसे BANK NIFTY में हम लोगों को देखने के लिए मिला। लेकिन कंपेयर टू BANK NIFTY यहाँ पे रेंज बहुत ही नैरो है। यहाँ पे आप अगर ध्यान से देखें सिर्फ 40 पॉइंट्स का यहाँ पे एक रेंज है, अपर साइड में 18,180 का, डाउन साइड में 18,140 के आसपास, तो एक 40 पॉइंट्स का रेंज है, बहुत ही नैरो रेंज पे अभी निफ्टी ट्रेड कर रहा है। अभी कल के लिए एग्जैक्टली क्या प्लानिंग रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए जैसे BANK NIFTY में हम लोगों ने डिस्कस किया, अगर रेंज में खुलता है तब तो हमें एक अच्छा ट्रेड मिल सकता है, लेकिन अपर साइड में छोटा सा एक हर्डल है 18,200 का, तो हम लोग 20 पॉइंट्स का छोटा सा हर्डल है। अगर मार्केट इसके ऊपर निकलता है और एक ही साथ में 200 को भी ब्रेक करता है तो अपर साइड में 18,240 या 235 तक प्राइस लेके जा सकता है। याद रखिएगा 240 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है हम सभी के लिए। उसके पीछे क्या लॉजिक है ये मैं पहले भी बता चुका हूँ, यहाँ पे आपको दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो इसी लेवल से प्राइस नीचे गिरा था, स्ट्रॉन्ग फॉल हुआ था, तो फर्स्ट टाइम पे डायरेक्टली फ्लो में निकलना नहीं चाहिए। तो यहाँ से अगर ब्रेकआउट करता है तो यहाँ पे जाके एक रेजिस्टेंस ले सकता है। फिर यहाँ के आगे अगर टाइम स्पेंड करने लगता है उसके बाद एक ब्रेक ब्रेकआउट होता है, फिर अपर साइड में अच्छा मोमेंटम कर सकता है, जैसा हम लोगों को यहाँ पे देखने के लिए मिला, जैसा यहाँ से ब्रेकआउट होकर फिर यहाँ पे जाएगा, फिर यहाँ पे रेंज बाउंड करके ऐसा देखा जाता है तो बेटर रहेगा हम लोगों के लिए। अगर फ्लो में निकल जाता है तब मैं यहाँ पे 240 के ऊपर कोई भी ट्रेड लेने के लिए इंटरेस्टेड नहीं होऊंगा, तब मैं देखूंगा ये अगर सस्टेन कर रहा है कि नहीं। अगर सस्टेन करता है फिर उसके ऊपर निकलता है तब मैं यहाँ पे छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के बाइंग साइड में प्लान करूंगा। अगर फ्लो में निकल के फिर नीचे आ जाता है तो ब्रेकआउट फेलियर होने का चांसेस ज़्यादा होता है। अभी यहाँ पे देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आप लोगों को शेयर करता हूँ। अभी मार्केट थोड़ा सा यहाँ पे, मैं यहाँ पे एक ट्रेड लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं एक ट्रेड लाइन यहाँ पे फॉलो अप हो रहा है, ठीक है। आप बाद में इसको थोड़ा एडजस्ट कर लेना। अभी देखिए एक प्रोबेबिलिटी ऐसा भी है कि मार्केट कंटिन्यूसली कुछ दिनों से गैप अप खुल रहा है। अगर मार्केट थोड़ा बहुत गैप डाउन खुलता है इस लेवल के आसपास तो हम लोग सेलिंग के लिए भी प्लान कर सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा यहाँ पे एक ट्रेड लाइन है तो मार्केट अगर नीचे आता है तो ट्रेड लाइन से सपोर्ट लेके फिर यहाँ से ऊपर जा सकता है। तो जब तक इस ट्रेड लाइन को ब्रेक नहीं करता तब तक मैं एग्रेसिव सेलिंग नहीं करूँगा। या तो ट्रेड लाइन को ब्रेक करे या तो 18,100 से लेकर 20 के लेवल के नीचे कैंडल क्लोज करे, ये दोनों प्रोबेबिलिटी है। अगर इसके नीचे क्लोज करता है तब थोड़ा सा नेगेटिविटी आ सकता है, तब मैं कम क्वांटिटी लेके थोड़ा सेलिंग के लिए प्लान करूंगा। लेकिन अगर इस ट्रेड लाइन के नीचे कैंडल क्लोज करता है तब मैं थोड़ा सेलिंग के लिए प्लान करूंगा। नेक्स्ट टारगेट मेरा 18,050 तक का रहेगा क्योंकि इसी लेवल को ब्रेक करके प्राइस ऊपर गया था, ये हम लोग को याद रखना है, ठीक है। अभी ऐसा भी होने का प्रोबेबिलिटी है क्योंकि कल एक्सपायरी भी है, कल अगर प्राइस इसी लेवल के आसपास खुला तो यहाँ पे वोलेटिलिटी क्रिएट करते हुए साइडवेज एक रेंज में रहा, इसी रेंज के अंदर कहीं पे रहा तो बेकार में सबका प्रीमियम डीके होगा। रेंज में जब तक रहेगा तब तक मैं कोई भी ट्रेड लेने के लिए इंटरेस्ट नहीं हूँ। उसके बाद इस ट्रेड लाइन के पास आके कोई सपोर्ट लेके फिर ऊपर जाए, ऐसा भी हो सकता है क्योंकि आज भी मॉर्निंग में यही हुआ, bank nifty में भी सेम हुआ, निफ्टी में सेम हुआ, प्राइस नीचे आया, बहुत लोगों ने सेल किया क्योंकि कल का क्लोजिंग के नीचे प्राइस ट्रेड करने लगा, बहुत लोगों ने सेल किया, उन सबका स्टॉप लॉस लेते हुए प्राइस ऊपर गया। तो कल भी ऐसा ही हो सकता है, अगर मार्केट को ऊपर जाना है, मार्केट थोड़ा बहुत नीचे आएगा, सबको लगेगा मार्केट सेलिंग के लिए आ रहा है, सब सेलिंग करेंगे, फिर ट्रेड लाइन के यहाँ पे कोई ब्रेकआउट देके हैमर कैंडल टाइप का बना के फिर सपोर्ट लेके ऊपर जाने का प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, ठीक है। तो कल हमें भी, कल भी मैं बाइंग साइड में ज़रा प्रेफरेबल रहूँगा। अगर मुझे सेल करना है, जब तक ट्रेड लाइन का ब्रेक नहीं होता तब तक मैं सेलिंग साइड में प्लान नहीं करूँगा। अगर मार्केट में बहुत बड़ा गैप अप खुल गया तो मैं वेट करूँगा, मार्केट में प्राइस एक्शन कैसे बन रहा है, क्योंकि कल एक्सपायरी में बिना मतलब के ट्रेड में घुसने का कोई मतलब नहीं बनता। अगर प्राइस नीचे आके कोई भी सपोर्ट कैंडल बनाता है फिर ऊपर जाता है तब मैं बाइंग साइड में प्लान करूंगा। अगर गैप अप खुलने के बाद साइडवेज एक रेंज पे रह जाता है टू टू फोर्टी के आसपास, उसके बाद ब्रेकआउट करता है तब मैं बाइंग साइड में प्लान करूंगा। लेकिन गैप अप खुलने ही मैं कोई भी ट्रेड लेने के लिए इंटरेस्टेड नहीं हूँ। अगर गैप डाउन खुलता है तब तो ट्रेड लाइन का सपोर्ट के आसपास कैसे प्राइस का प्राइस एक्शन बिल्ड हो रहा है उस हिसाब से मैं ट्रेड लेना पसंद करूंगा, ठीक है। चलिए अभी कल के intraday के लिए स्टॉक्स देख लेते हैं। इस लेवल से मल्टीपल टाइम प्राइस ने रिजेक्शन ले चुका है, अगर इसके ऊपर निकलता हम लोग इसको बाई कर सकते हैं यू बैंक को। अगर प्राइस 632 के ऊपर निकलता है हम लोग बाई करेंगे, 635.70 का फर्स्ट टारगेट रहेगा। ब्रेकआउट कैंडल के थोड़ा नीचे स्टॉप लॉस डाल के बाइंग साइड में प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोगों के लिए बीपीसीएल। यहाँ पे कंटिन्यूसली एक डाउन ट्रेंड में चल रहा है। अगर इस ट्रेड लाइन का ब्रेकआउट होता है हम लोग यहाँ पे बाई कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे कॉन्फिडेंस नहीं मिला है तो वेट कीजिए, इस रेजिस्टेंस के ऊपर अगर निकलता है आप इसको बाई कर सकते हैं 649 के ऊपर। ब्रेकआउट कैंडल के नीचे स्टॉप लॉस डाल के थ्री फिफ्टी वन का टारगेट रहेगा अपर साइड पे। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोगों के लिए गोदरेज प्रॉपर्टीज, अच्छा लेवल पे दिख रहा है, यहाँ से हम लोगों का रिजेक्शन ले चुका है प्राइस नीचे आके अच्छा एक रिकवरी दिखा है। वन टू फोर नाइन के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है, अगर वन टू फाइव फोर के ऊपर निकलता है या फाइव मिनट्स का कैंडल क्लोज करता है हम लोग इसको बाई कर सकते हैं। वन टू सिक्स थ्री तक का टारगेट रहेगा। ब्रेकआउट कैंडल के थोड़ा नीचे स्टॉप लॉस डाल के बाइंग साइड में प्लान कर सकते हैं। सेकंड फोर्थ स्टॉक है हम लोगों के लिए जे एस डब्ल्यू स्टील। यहाँ पे आप देख सकते हो मल्टीपल टाइम रिजेक्शन ले चुका है, उसके बाद प्राइस नीचे आके इस लेवल के ऊपर प्राइस कहीं ना कहीं ब्रेकआउट करके एक सपोर्ट लेके ऊपर यहाँ पे क्लोज किया है। अगर 772 के ऊपर एक फाइव मिनट्स का ब्रेकआउट या ब्रेकआउट कर देता है हम लोग इसको टारगेट कर सकते हैं। 778.50 तक का ब्रेकआउट करने के थोड़ा नीचे स्टॉप लॉस डाल के हम लोग बाइंग साइड में प्लान कर सकते हैं। लास्ट स्टॉक हम लोग के लिए भारती एयरटेल, ये मैंने लास्ट डे भी दिया था, अच्छा हम लोग का टारगेट हिट कर चुका है। अभी फिर से इसी लेवल से प्राइस नीचे आया था तो इसी लेवल पे आके आप ही प्राइस होल्ड कर रहा है। अगर यहाँ पे थोड़ा सा एक दो कल खुलता है उसके बाद इसके ऊपर निकलता है या क्लोजिंग मिल जाता है फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम में सेवन एट्टी के ऊपर हम लोग इसको बाई कर सकते हैं। सेवन एट्टी फाइव पॉइंट फिफ्टी का फर्स्ट टारगेट, सेवन नाइन्टी वन पॉइंट फिफ्टी का सेकंड टारगेट रहेगा। ब्रेकआउट करने के थोड़ा नीचे स्टॉप लॉस डाल के बाइंग साइड में प्लान कर सकते हैं। अगर सेकंड टारगेट का प्लान कर रहे हो फर्स्ट टारगेट हिट होने के बाद तो स्टॉप लॉस यहाँ पे जरूर ट्रेल कर लेना, फिर सेकंड टारगेट का प्लान करना। आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद।